सुप्रबाद बच्चो, गुड मॉर्निंग चिल्रन, आज हम पढ़ेंगे अक्षर आउ, लेटर आउ आउसे आउरत, आउरत मीन्स ओमेन, आउसे आउशिधाल्य, आउशिधाल्य मीन्स फार्मेसी आउसे आउजार, आउजार्य मीन्स तूल्स, आउसे आउश्ध, आउश्ध मीन्स मेडिस्ट, अब हम जानेंगे आउरत के बारे में, now we'll know about women आउरत को महिला भी बोलते हैं, woman is also called female, आउरत अपने परिवार को संभालती है अब हम जानेंगे आउश्धाल्य के बारे में, now we'll know about pharmacy, आउश्धाल्य में हर तरह की आउश्ध मिलती है अब हम जानेंगे आउश्ध के बारे में, now we'll know about medicine हम बिमार हुने पर आउश्ध लेते हैं, we take medicines when we are sick हम आउश्धाल्य से आउश्ध खरीदते हैं, we buy medicines from pharmacy अब हम जानेंगे आउश्धाल्य के बारे में, now we'll know about tool हम टूटी चीजों को आउश्धार से ठीक करते हैं, we fix things with tools आउश्धार कई तरह के होते हैं, जैसे हतोड़ा, पेचकस, आदी there are many types of tools like hammer, screwdriver, etc. अब मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ Now, children, I am going to tell you one story related to letter O एक समय की बात है, Aula नाम का एक लड़का था Once upon a time, there was a boy named Aula, वे बहुत श्रारती था He was very naughty, उसकी मा उसे बहुत समझाती थी कि श्रारत कम करा करो लेकिन वे नहीं मानता था His mother used to tell him not to do mischief, but he did not listen एक दिन उसके पिताजी घर में आवजार से काम कर रहे थे One day, his father was working at home with tools Aula की मान ये उसे कहा कि आवजार को नहीं चुना, लेकिन वे नहीं माना Aula's mothers told him not to touch the tool, but he did not agree जैसे ही उसके पिताजी कुछ काम से दूसरे कमरे में गए वो आवजार लेकर खेलने लगा और उसको चोट लग गए As soon as his father went to another room for some work, he started playing with a tune and got hurt तभी उसके पिताजी ने देखा तो वे तुरंथ उसको अस्पता ले गए When his father saw him, he immediately took him to the hospital वे डॉक्टर ने उसको बहुत सारी और शचद ले कर दी और उसके पिताजी और शचदाले से और शचद ले आए The doctor brought him a lot of medicines and his father brought medicines from the pharmacy उसको आशद बहुत कडवी लग रही थी और वो नहीं पी पाराः था तभ उसकी माने उसको प्यार सी समझाकर आशद पिला दी The medicines were very bitter so he was not able to drink Then his mother explained him with love and gave him the medicine और वे ठीक हो गया and he got well तो बच्चो इससे हमें क्या सिक्षा मिलती है कि बच्चो को आवजार से नहीं केलना चाहिए So the children moral of the story is children should not play with tools अब हम जानेंगे अक्षर आव को कैसे लिखते हैं Now we'll know how to write letter आव एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सार, आर्ट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसमें आपको लाल लाइन पर नहीं लिखना है नीली लाइन पर ही लिखना है In this, we do not have to write on red line We have to write only on blue line You okay children have a nice day bye-bye